कोशिश हमारी यही, तोड़ेंगे मौन को और जारी रखेंगे संवाद। संस्कारधानी जबलपुर से शुरू हो चुका है साहित्य का नया चैनल Dynamic Samvad TV. आप भी आइए, जुड़िए हमारे साथ, अपनी रचनाएं हम तक पहुंचाइए ताकि आप भी विश्व के साहित्य पटल पर उभर सके। आखिरी में केवल इतना कि कोशिश हमारी यही, तोड़ेंगे मौन को और जारी रखेंगे संवाद।
नमस्कार, मैं ब्रज श्रीवास्तव विदिशा से। अपनी एक कविता प्रस्तुत है, शीर्षक है ऐसे दिन का इंतज़ार। कब समझा जाएगा, कब समझा जाएगा धर्म का आशय ठीक ठीक, जो कहीं सर झुकाने के लिए नहीं जाते, कब माना जाएगा उन्हें भी धर्म प्रेमी। भगवान के कपड़ों के बोझ को कब उतारा जाएगा पैगंबरों के बदन से। भगवान के कपड़ों के बोझ को कब उतारा जाएगा पैगंबरों के बदन से। जादू मंत्र करने वाले क्या ऐसे ही भगवान कहे जाते रहेंगे? ऐसे एक दिन का इंतजार है अब, जब जातियां पेड़ की तरह बढ़ने देंगी मानवता को। ऐसे दिन का इंतजार है अब, जब जातियां पेड़ की तरह बढ़ने देंगी मानवता को। जब बच्चे हंसेंगे तो सब पूजा छोड़कर आए उन्हें देखने के लिए। जब प्रार्थना और शुभकामना की गंध महसूस करने लगेंगे हम अपने भीतर। ऐसे दिन का इंतजार है, ऐसे दिन का इंतजार है जब भगवान सुलभ हो जाएगा हमें हवा, पानी और उजाले की तरह। ऐसे दिन का इंतजार है जब पंथ की परिधि से बाहर ले आया जाएगा महापुरुषों को। जब पंथ की परिधि से बाहर ले आया जाएगा महापुरुषों को। ऐसे दिन का इंतजार। अपनी ही एक कविता प्रस्तुत कर रहा हूं, शीर्षक है, है किसकी वजह से। वृक्षों ने कभी कोई गलती नहीं की, जंगल को नहीं है कोई शिकायत उनसे। वृक्षों ने कभी कोई गलती नहीं की, जंगल को नहीं है कोई शिकायत उनसे। बादलों और पक्षियों ने कुछ नहीं किया ऐसा कि बिगड़े आसमान की तस्वीर। न नदी को कभी कोई नुकसान नहीं हुआ मछलियों, मगरमच्छों और शैवाल से। और जरा धरती की पड़ताल करें कि यह जैसी भी है, है किसकी वजह से, है किसकी वजह से। और जरा धरती की पड़ताल करें कि यह जैसी भी है, है किसकी वजह से। धन्यवाद। मैं ब्रज श्रीवास्तव।
मैं आराध्या तिवारी पीएम अपने Dynamic Samvad TV में आपका स्वागत करती हूँ। इसमें कहानी, कविता और राजनीति के नाम। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कोशिश हमारी यही तोड़ेंगे, हम उनको जारी रखेंगे संवाद।